तो आप लोग सवच्छता के लिए का करते हैं अपने आफ पर सफ़ाई रखते हैं तिके सफ़ाई करने के बाद वो जो अपने के यहां से गार्वेज जो निकलता है डस्ट के उसका करते हैं किठें हैं किस थे हैं डालते हैं तो आप अफें इस प्रावर अबंक गालता हुँगा करने के ज你是 कि वो पोक्स पे जमें बलूरल न क्यों में हैं इंफोर दोरों में कैसा इंप्राइं ने इंफोर्वेशन दें कि आपको भी रच्रा निजाए अपने घर से उसमें गीला कच्रा अला रखेंगे इस पूंसे बॉक्स में डालेंगे तो गीला कच्रा तो इसको बाद है कि सुखा कच्रा होता क्या है और जिसने डाले टाफें और रिच्राइफ यह सुखा कच्रा होता है और इनको अलग क्यों गारते हैं जिसे को पता है कि इन डोरों गदालें क्यों जे जाता है तो मैं एक ज dalतों कि अठाथ जो कर और ऑफ जिसे को इसको घंपोस्ट बढ़ Еचि को और ना पिदाएं है जो तो बत्यों को रिसाइक्ल के ताइक किया रहा सकता है तो वह पेस्टुन trailer को चुड़ी लगए क्वाइगें इस हैं इसमें पेस्ट अधार्शनीय संध्य को sap सब्सक्राइब कर सकते हैं आप मैं आपको बताता हूं आपको व्याद रखेगा नेक्स ताइम आपको आप से कोश्चन करना हो के क्या एक क्या लेना है मत्का लेना है कोई भी प्लास्टिक भी चलेगा क्या लेदा करें उसमें लेया कंना नहीं है क्योंगे एक ढाल देना है उसके उफर कश ने ओरिट रेना है जो आपके वागर बर्ट चाहिए को गभर डाल स्कोंगे दाल दिये गार इंदा है अपधार बना नगीला कच्छर डालना है तो उसके बाद फी उसको मिलाना है इसको मिलाते रहना है पानी डालना है मिलाते रहना है तो इतने दिन में रेड़ी होगा जबाद साट से सित्तर दिन हो तो हमको एक मत्की पजा तीन मत्की यूज़ करने है प्रेट निकलता है उसके बाद आप उसको छोड़ देना है निस परण के में रहते हैं उसमें कंपोस्त क्यार हो जाता है कर सकते हम लोग कर सकते हैं तो इससे फाइदा क्या होगा एक तो तो अच्छी खाल मिलेगी और दूसरा हमारे घर से कच्रा नहीं निकलेगा तो साफ सफाई ओर्रेडी होने लगेगी तो आप लगा रहना आपसर दो रस्टमिंट का यूज़ करना जो तो बता का आपसर ब्लू पोक्स अलग ब्लू में कौन सा कच्रा घिना शूखा कच्रा ब्लू में शूखा कच्रा और ग्रीड में घिना हम यह शपत लेते हैं कि हम मी मिला और सुखा कच्रा ब्लू और भी फोक्स में ही डालेगें आज पास सपाई रखेंगें और जो भी गंदरी करेगा उसको रोकेगें तो रोकेगें ताइक यू प्रश्टमिंट